Hello everyone, welcome to Gulshan Academy. और आज हम इस video में डिस्कस करेंगे वो टॉपिक्स जहां से जो है क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना सबसे अधिक है और यहां से अभी तक क्वेश्चंस नहीं पूछे गए हैं, तो ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इस video को एंड तक देखें। Video पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि जब जब हम वीडियोज़ डालें आपको नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे। ठीक है, तो ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज़ है। ठीक है, कल जो एग्ज़ाम होगा उसकी जो मैं video लेके आऊँगा वो आपके रहेंगे exam analysis. ठीक है, तो आज आज बस ये एक्सपेक्टेड सीरीज़ है। कल से मैं आपके लिए exam analysis लेके आऊँगा, क्योंकि कल है एग्ज़ाम, कल है दो मार्च और दो मार्च को जो है एग्ज़ाम है। तो फर्स्ट पेपर में क्या क्या पूछा जाएगा वो सब मैं आपको कल की video में डिस्कस करूँगा। तो यहाँ जो मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ ये है काफ़ी Important टॉपिक है। ठीक है, आप देखेंगे कि यहाँ से क्वेश्चन जो है हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं और यहाँ से क्वेश्चंस आने वाले समय में ज़रूर बनेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप तैयारी कर रहे हैं ugc net paper 1 के लिए तो आप हमारी पहले की वीडियोस को देख सकते हैं। एक्सप्लेनेशन वीडियोस जो है आपको मिल जाएगी ऊपर आई बटन पर Click करके भी, और इस video की जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ भी मैंने जो है लिंक दे दी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सीसीई यानी कि सतत और व्यापक मूल्यांकन। सीसीई का फुल फॉर्म जो होता है वो यही होता है, सतत और व्यापक मूल्यांकन। अच्छा, क्या है ये सीसीई और क्या ज़रूरत है इसकी? तो सीसीई के बारे में मैं बता दूं, सतत और व्यापक मूल्यांकन की आवश्यकता जो है वो इस इसलिए पड़ी क्योंकि जो छात्र होते हैं उनका मूल्यांकन जो है सही से नहीं हो पा रहा था। ठीक है, तो अब सीसीई पैटर्न के तहत होगा ये कि जो छात्र होंगे उनका उनके सभी पक्षों का मूल्यांकन करने में जो है काफ़ी सहायता होगी और इसकी सहायता से सभी पक्षों का मूल्यांकन किया जाएगा छात्र की। और जब मूल्यांकन किया जाएगा तो उसमें हमें कमियां पता चलेंगी और जब कमियां पता चलेंगी तो उसका समाधान भी खोजा जाएगा। ठीक है, तो सीसीई जो है कुछ इस तरीके से है। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य ये है कि सीखने की प्रक्रिया को बल देना। ठीक है, सीखने की प्रक्रिया पर बल देना, ना कि रटने की। ठीक है, ना कि रटने की। और दूसरा, अध्यापन को विद्यार्थी केंद्रित बनाना। ठीक है, विद्यार्थी केंद्रित बनाना। और छात्रों के अंदर से जो परीक्षा का डर होता है, ठीक है, परीक्षा का जो डर है उसको खत्म करना। ठीक है, ये मुख्य उद्देश्य था सीसीई का। ठीक है, आज पूरे भारत में ये लागू की गई है और ये इसके जो है काफ़ी सकारात्मक परिणाम भी देखने को मिले हैं। बात करते हैं अब क्रियात्मक अनुसंधान की। ठीक है, हालांकि मैं ऑलरेडी एक video बना चुका हूं जिसमें मैंने जो है सबसे पहले अनुसंधान बताया, फिर उसकी विशेषताएं बताई हैं और फिर उसके प्रकार बता रखे हैं। ठीक है, लगभग 20 से 25 मिनट की video है, टाइप्स ऑफ रिसर्च नाम से। हैंड रिटन नोट्स मैंने लिखवाए हैं और फिर अपने हाथ से जो है उसको पढ़ाया है। ठीक है, अगर आपने वो video नहीं देखा तो आप उसे ज़रूर देखें। लगभग तीस से पैंतीस हज़ार व्यूज़ जो हैं उस पर आ चुके हैं, ऑलरेडी इतने लोग देख चुके हैं। ठीक है, प्लेलिस्ट में ही है, हम मैंने एक अलग से इसके लिए प्लेलिस्ट बना रखी है। ठीक है, एक्सप्लेन video ugc net की, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगी वो वीडियो। फिर फिलहाल हम डिस्कस करते हैं क्रियात्मक अनुसंधान। हर बार क्वेश्चन पूछा गया है, अभी तक नहीं पूछा गया इस पर। ठीक है, हर बार एग्जाम में जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी की जो शिफ्ट हो रही है वहाँ नहीं पूछा गया है, तो आगे हो सकता है कि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाए। ठीक है ना, तो आ, पहला जो है वो है शैक्षिक समस्याओं का अध्ययन करने के लिए जो है खास तौर से ये अनुसंधान किया जाता है। ठीक है, शैक्षिक समस्याओं समस्याओं का समस्याओं का अध्ययन करने के लिए जो है खास तौर से इस यह अनुसंधान किया जाता है। और दूसरा, इसमें व्यवहारिक पक्ष पर अधिक बल दिया जाता है। ठीक है, व्यवहारिक पक्ष पर जो है अधिक बल दिया जाता है इस अनुसंधान में। और तीसरा, ये तत्कालिक समस्याओं के समाधान से संबंधित होता है। ये भी आपको याद रखना है, तत्कालिक जो समस्याएं होती हैं उनके समाधान समाधान से संबंधित ये अनुसंधान होता है। ठीक है, क्रियात्मक अनुसंधान। ये तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं। शैक्षिक समस्याओं से संबंधित होता है ये, व्यवहारिक पक्ष पर इसमें बल दिया जाता है, और तत्कालीन समस्या जो होती हैं उनके समाधान पर इसमें बल दिया जाता है। ठीक है, ओके, परिसंवाद के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, परिसंवाद, तो परिसंवाद जिसे हम इंग्लिश में सिंपोजियम कहते हैं, और जिसका अर्थ जो होता है, अर्थ अगर आपसे पूछे, इसका अर्थ होता है बौद्धिक मनोरंजन। ठीक है, बौद्धिक मनोरंजन। ठीक है, बौद्धिक मनोरंजन। इसमें होता क्या है? इसमें होता यह है कि दो या दो से अधिक व्यक्ति जब किसी भी विषय के बारे में बातचीत करते हैं, उस पर वाद विवाद करते हैं, तो उसे परिसंवाद कहते हैं। ठीक है, परिसंवाद कहते हैं। किसी भी विषय पे वो हो सकता है। ठीक है, जब उस पर बातचीत करें, चर्चा करें, वाद विवाद करें, तो वो परिसंवाद कहलाता है। और ये कहा जाता है कि ये सामूहिक अगर कोई निर्णय लेना है, ठीक है, सामूहिक अगर कोई निर्णय लेना है तो उसके लिए जो है सबसे सर्वोत्तम तकनीक ये होती है। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसमें सभी पक्षों को समझा जाता है और सभी सभी पक्षों को समझा जाता है और सभी पक्षों की राय ली जाती है, जिससे कि जो निर्णय होता है वो बहुत ही कारगर होता है या सर्वोत्तम होता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको परिसंवाद के बारे में याद रखनी है। ठीक है, तो तीन हमने डिस्कस किया, मैं मिटा दे रहा हूँ यहाँ पे, स्क्रीनशॉट आप इसे ज़रूर ले लें। ठीक है, अगर आप लिख नहीं सकते तो, वरना लिखें तो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इससे हम लोग हर दिन अगर आठ से दस टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं तो दस दिन के अंदर अस्सी टॉपिक आप डिस्कस कर रहे हैं। आप एक चैप्टर लेके बैठेंगे तो शायद आप उसे ना पढ़ पाएँ, लेकिन अगर, अगर आप इस तरीके से टॉपिक वाइज पढ़ते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी कारगर होगा। ठीक है, ओके, ये क्या हो गया, ओके, संचार के चार एस क्या हैं? फोर एस ऑफ कम्युनिकेशन। यहाँ पर चार एस जो हैं, एक एस का यहाँ पर मतलब यह है शॉर्टनेस, ठीक है, शॉर्टनेस। दूसरा जो है वो है सिंप्लिसिटी, ठीक है, दूसरा जो है वो है सिंप्लिसिटी, और तीसरा लिख देता हूं मैं यहाँ पर सिंप्लिसिटी, और तीसरा जो है वो है स्ट्रेंथ, चौथा जो है वो है सिंसियरिटी, ठीक है, सिंसियरिटी, शॉर्टनेस, सिंप्लिसिटी, स्ट्रेंथ और सिंसियरिटी, ये फोर एस हैं संचार की। कहा जाता है संचार जो है इसी पर आधारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछेगा वो पूछेगा, पूछ सकता है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया से, ठीक है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया जिसे जिसे 27 अगस्त, ठीक है, 27 अगस्त उन्नीस को रजिस्टर्ड किया गया था और और 1 फरवरी उन्नीस सौ उनचास को जो है इसने अपना कार्य शुरू किया था, ठीक है। और लगभग 100 से अधिक देशों की जो मीडिया है, जो प्रेस है, उससे इसका जो है एक कह सकते हैं कि समझौता समझौता है, जिससे कि जो समाचार है उसका आदान प्रदान करती रहती है, ठीक है। ओके, जी आई एफ, ठीक है, जी आई एफ क्या है मैं यहाँ बता देता हूँ आपको। जी आई एफ यहाँ पर मतलब ये है इसका कि ग्लोबल क्लाइमेट फंड, सॉरी या ग्रीन क्लाइमेट फंड कहते हैं इसे, सॉरी ग्रीन क्लाइमेट फंड, ठीक है। जी सी एफ का यहाँ पर फुल फॉर्म जो है वो है ग्रीन क्लाइमेट फंड। हुआ ये कि सन 2014, 2010 में, सॉरी 2010 में कॉप 16 हुआ था, ठीक है ना, कॉप 16 समझौता हुआ था। कहाँ पर? तो ये हुआ था कानकुन में, ठीक है। यहाँ पर यह निर्णय लिया गया था कि जो विकसित देश हैं, ठीक है, जो विकसित हैं यानी कि जो अपना विकास कर सके हैं, वो विकासशील देशों को जो है हरित बढ़ाने के लिए या कहीं हरियाली बढ़ाने के लिए या प्रदूषण कम करने के लिए जो है फंड देंगे, सहायता देंगे, ठीक है। तो यही था G C F green climate fund, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। कॉप, यहाँ से कई क्वेश्चन बन जाएंगे। कॉप 16 कहाँ पर हुआ? तो कानकुना में हुआ, ठीक। कब हुआ? 2010 में हुआ। जी सी एफ की बात किस में की गई? तो कॉप 16 में की गई थी, ठीक है। क्या किया गया इसके तहत? तो विकासशील देशों को जो है आर्थिक सहायता देने की बात इसमें की गई थी, ठीक है। मिटा देता हूं मैं।
देखिए video अगर पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है, क्योंकि आपके लाइक पे ही डिपेंड होती है अगली video. कल तो मैं हालांकि आपके लिए लेके आ रहा हूँ exam analysis, तो वो video ज़रूर देखना अगर आपका video, आपका जो है एग्ज़ाम बाद में है तो, ठीक है ना। ऑब्वियसली बाद में है क्योंकि लगातार फिर एग्ज़ाम है तीन चार पाँच छः तक, ठीक है। विश्वविद्यालय के पद, देखिए विश्वविद्यालय में अगर हम बात करें तो बहुत से पद होते हैं, ठीक है, प्यून से लेकर के विजिटर तक, ठीक है, प्यून से लेकर विजिटर तक ये सारे पद ही होते हैं। लेकिन एग्जाम में जो पूछेगा वो पूछेगा कुलपति, ठीक है, कुलपति विश्वविद्यालय में भी सबसे बड़ा पद कुलपति है, ठीक है, जिसे हम चांसलर कहते हैं, ठीक है। उसके बाद जो होता है वो होता है उपकुलपति यानी वाइस चांसलर। फिर उसके नीचे जो होता है वो होता है प्रो वाइस चांसलर, ठीक है। फिर उसके नीचे होता है डीन, जो कि हर एक डिपार्टमेंट का होता है, ठीक है। और तो इस तरीके से कुलपति सबसे ऊपर, फिर उसके नीचे कुल अध्यक्ष, फिर उसके बाद प्रो चांसलर, फिर उसके बाद डीन। अब इन सब से भी ऊपर एक पद होता है विश्वविद्यालय में जिसे हम कहते हैं, जिसे हम कहते हैं कुल अध्यक्ष का, ठीक है। क्या कहते हैं? कुल अध्यक्ष का पद हम कहते हैं, जिसे इंग्लिश में कहते हैं हम इसे विजिटर। एक मिनट, ओके, इंग्लिश में जिसे हम कहते हैं, कहाँ चला गया, ठीक है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं विजिटर, ठीक है। और विजिटर कौन होता है? विजिटर होता है देश का राष्ट्रपति। जितने भी अगर केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, ठीक है, जितने भी केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं उनका जो विजिटर होता है वो राष्ट्रपति होता है, ठीक है। विजिटर जो होता है वो राष्ट्रपति होता है। और जो राज्य विश्वविद्यालय हैं उनका विजिटर जो होता है वो राज्यपाल होता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। केंद्रीय विश्वविद्यालयों का विजिटर यानी कुल अध्यक्ष राष्ट्रपति, और राज्य विश्वविद्यालय का राज्यपाल यानी कि गवर्नर होता है। बात करते हैं राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की, राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की यानी ओपन यूनिवर्सिटीज जो होती हैं। तो मैं बता दूं आपको यहां पर कि सबसे पहले विश्व में जो है मुक्त विश्वविद्यालय, मुक्त विश्वविद्यालय जो खोला गया था वो खोला गया था इंग्लैंड में, ठीक है, इंग्लैंड में खोला गया था। कब खोला गया था? तो 1969 में, ठीक है, सबसे पहले। और आपसे एग्जाम में पूछ लिया इग्नू के ऊपर, इग्नू के ऊपर आपको क्वेश्चन आएगा कि इग्नू की स्थापना कब हुई, तो 1985 में हुई थी, ठीक है। और इसके रीजनल सेंटर कितने हैं? तो 56 यानी कि 56 इसके रीजनल सेंटर हैं, ठीक है। तो आ, आज की video में इतना ही। I hope ये video आपको पसंद आया होगा, ठीक है, क्योंकि हमने लगभग आठ टॉपिक आज भी डिस्कस किए। कुछ ना समझ आया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलेंगे नेक्स्ट video में। Thanks for watching this video.